मेरा नाम है ग़ुलाम दस्तगीर। मैंने किया है एनईडी यूनिवर्सिटी से सिविल इंजीनियरिंग 1990 में। उसके बाद मैं चला गया था K D A Karachi development authority. फिर वहाँ से मैं चला गया था अमेरिका मिशिगन यूनिवर्सिटी डेट्रॉय में। तो आज की जो इन्फॉर्मेशन वीडियो है वो है रिलीजन। तो रिलीजन जो हैं वो हैं यहूदी हैं, ईसाई हैं, मुसलमान हैं, तो ये हैं अल्लाह के दिए हुए रिलीजन। इसके अलावा हिंदू हैं, बुद्धिस्ट हैं, ये इनको अल्लाह की ज़रूरत थी तो इन्होंने भगवान बना लिया अपना। अब हिंदू रिलीजन्स के बारे में जब हम बात करते हैं तो मैं मैं हमेशा इंफॉर्मेशन देता हूँ इस बारे में कि हिंदू जो हैं वो बुतों की पूजा करते हैं, हिंदू गाय की पूजा करते हैं, हिंदू गाय का पेशाब पीते हैं, हिंदू अपने मुर्दों को जलाते हैं, हिंदू जो हैं वो अपना पेशाब पखाना पखाना ख़ास तौर पे मैं कह रहा हूँ, पैखाना जो है वो अखबार जो इनके पास आता है न्यूज़पेपर उससे साफ़ करते हैं या टॉयलेट पेपर से साफ़ करते हैं। तो ये है इनकी बुराइयाँ। हिंदुओं के बारे में अल्लाह ने कहा था कि भाई इन्होंने तो बुतों की पूजा खुद ही करी है, हमने तो इनको नहीं कहा था बुतों की पूजा करने के लिए, तो ये तो इन्होंने खुद ही करी है, तो ये शिर्क किया इन्होंने अल्लाह के साथ और ये सब जहन्नुम में जाएंगे। तो ये अल्लाह का मैसेज है। अब अल्लाह कहता है कि मेरा मैसेज जो है इनका दे दो, फिर ये मानते हैं या नहीं मानते ये इनका अपना मसला है। तो इनको मेरा मैसेज दे दो, क्योंकि जब ये मरने के बाद आखिरत में उठाए जाएंगे तो फिर वहाँ पे ये अल्लाह को ये नहीं कह सकते कि इनको तो अल्लाह का मैसेज मिला ही नहीं। तो कुफ़ार के बारे में भी यही कहा था नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कि आप जो हैं सिर्फ मैसेज दें, आप परेशान नहीं हो कि ये आपका बात माने या नहीं माने, मुसलमान होते हो नहीं होते नहीं हो, ये इनका अपना मसला है, लेकिन आपका आपका काम सिर्फ मैसेज देना है। तो मैसेज दे दें आप इनको, फिर ये जब इस दुनिया से जाएंगे आखिरत में उठाए जाएंगे तो फिर ये वहाँ पे जाके ये नहीं कह सकते कि इनको तो अल्लाह का मैसेज मिला ही नहीं। तो इसलिए ये मैसेज हमेशा दिया जाता है। तो ये जो हिंदू कहते।